तो अब्जेक्ट इस बुविंग विच सम्कॉंस्टन स्पीड दी नॉट और इनिशल डिस्टन से इसका पॉर एफ नॉट अब यहां पर हमें वेलोसिटी वर्सस टाइम का ग्राफ है तो देख लेते हैं अब यहां पर यूज क्या होगा आपको और मिरर्ट पॉर्मूला हम यूज करेंगे मिरर्ट पॉर्मूला और मैगनिफिकेशन क्या यू कहो कि वी आई ठीक है न इंस्टन स्पीड इंस्टन स्पीड का फॉर्मूला क्या है तो देखो इंस्टन स्पीड का यह फॉर्मूला है इसकी जरुवत बिल्कुल है हमें क्यों क्योंकि हमारे पास जो ग्राफ है तो उसमें जो जो स्पीड से हैं यहार इंस्टन स्पीड वेरी फर्स दिंग के हमारा जो अब्जेक्ट है यूवन तो वो कहा है 4F0 पे है इसकी इस पोजीशन पे मुझे इसकी इमेज भी तो पता लगानी बढ़ेगी तो आइकन प्लेस दी वैल्यू तो देखो 1 अपॉन वी वन यह माइनस वन अपॉन 4F0 कर देंगे स्प्लेस यह माइनस वन अपॉन 1 अपॉन F0 अइस्ट प्लेस प्लेस इंकन से यह माइनस वन अपॉन Sवी तो इससे V1 क्या हो गया माइनस 4 F0 by 3 तो यहां से जो मुझे पहली speed मिलेगी V1 तो माइनस अब देखो square करेंगे तो यह 16 F0 square by 9 अब नीचे है U तो 16 F0 square इंटू V0 भिश्केयों फिश्केयों तो यह आ गया V0 by 9, V need only magnitude तो चलो एक तो यह value आ गए अब graph को वापस से जरा देखे तो दूसरा जो time है F0 by 2 F0 by 2 एक काम करते हैं हम यह 3 F0 by V पता लगाते हैं ताकि इससे हमें एक idea मिल जाएगा तो अब बात करते हैं कि जहां पे time कितना है 3 F0 by V है तो speed तो हमारी वैसे भी constant है तो उससे जो distance आएगा जाने के object distance u speed multiply by time तो यह V0 सामने चला जाएगा तो यह आ गया 3 F0 वापस से यह 1 upon V minus 1 upon 3 F0 इसके बराबर minus 1 upon F0 तो यह 1 upon V minus 1 upon F0 यह minus minus plus 1 upon 3 F0 तो यह हो गया minus 2 by 3 F0 यही value हम V I में place करते हैं तो V I negative sign को तो चलो अब neglect ही करते हैं तो यह 4 F0 स्क्वेर by 9 time यह है 9 F0 स्क्वेर into V not ठीके न यह 3 F0 है U की value तो 3 से multiply and divide जैसे ही करोगे तो यह 9 F0 स्क्वेर by 4 and times यह V0 स्क्वेर जो है 9 F0 स्क्वेर into V not तो यह वे चारा cancel out हो गया तो यह आ गया V not by 4 मतलब देखा जाए तो यह speed तो बढ़ी image की speed बढ़ी तो देखते हैं कहां पर image की speed बढ़ रही है देखो यहां पर तो 0 आ रही है नहीं होगा फिर B में देखेंगे तो V not से और बढ़ी होनी चाहिए तो यह भी नहीं होगा यह भी नहीं होगा आप देख सकते हों सी बिल्कुल होगा क्यूंकि speed लगातार बढ़ रही है तो यह भी बढ़ेगी बढ़ेगी तो correct option is C यहां पर लिख देते हैं speed is correct option लोग गया